असलाम लेकर नेक्स जो एकसरसाइज है वो हमरे पास 9.1 है उसमें हमने कुशन नमर 1 पहले करना है Find the distance तो distance इसमें find करेंगे तो distance हमेशा कोई बी 2 points के दर्में आना आती था तो पेर 2 points नहीं पहले given है तो सबसे पहले हमें distance का formula आना जरूरी है क्या आना जरूरी है? distance का formula तो वो हम लिखते हैं तो distance दोने दरफ लाइन लगाना जरूरी है तो वो एकबल टूके है x2-x1 का whole square plus y2-y1 का whole square और उपर square root है उससे पहले 2 line है इसका महलब भी ये absolute value है कि answer हमेशा positive आना जाए और ये भी आप लोगों को पहले ही पता है कि distance हमेशा क्या होता है positive तो distance का answer कभी भी negative नहीं आना जाए अगर आप ही रहे तो आप लोग उसको solve करके किसमें convert करेंगे? positive वाले answer तो अब हम इसका part number 1 करते हैं तो उसमें A की value दियो ही है 9, 2, B की दियो ही है 7, 2 तो हर order pair में पहले value होती है X की दूसरी Y की तो अब दो order pair हो गया है तो इसलिए पहले वाले का नाम X1, Y1 रख लेते हैं क्या नाम रख लेंगे? X1 और Y1 इसी तरह हम सेक्ट वाले का क्या हम नाम रखेंगे? X2 और Y2 क्योंको पहले वाले का नाम X1, Y1 होगे तो नाम X2, Y2 तो ये नाम आप change भी कर सकती है ये नाम आप क्या कर सकते है? अब ये value का आगी है फार्मूले में अब हम put करते है तो जब हम फार्मूले में put करेंगे तो पहले value हमरे पास क्या आजाएगी? X2 की, X2 हमारे पास क्या है? 7 तो X2 क्या आ रहा है? 7 माइनस X1 की value हमारे पास 9 आ रही है क्या रही है? 9 उसका square आ जाएगा प्लस उसके बाद हमारे पास Y2 की value वो भी 2 है और Y1 की value भी क्या है? 2 तो 2 माइनस 2 और उसका क्या आ गया? whole square अब हम इसको simplify करते है तो 7 माइनस 9 क्या आएगा? हमारे पास माइनस 2 का whole square उसके बाद 2 माइनस 2 क्या हो जाएगा? 0 का square अब माइनस 2 का square काटना नहीं है उसको खोल देना है तो माइनस 2 का square कोलेंगे तो वो क्या आ आ जाएगा? प्लस 4 आना चाहिए किसी का answer negative नहीं आना चाहिए 0 का square लेंगे तो वो हमारे पास क्या आ जाएगा? 0 दोनों को add किया तो answer फिर क्या रहे गया? 4 तो 4 का square उट लेंगे तो वो हमारे पास कितना आ जाएगा? 2 तो distance देखे लें positive आ गए अगर आप लोग उपर जाके मुस्टी लोग क्या कर देते हैं? माइनस 2 के पर square था तो वो काट देते है माइनस 2 के पर जो square वो काट देते है अगर काटेंगे तो answer negative आ जाएगा तो अगर आपका answer negative आ रहे है तो it means वो गलत आ रहे है क्या रहे है? गलत तो answer हमेशा क्या होना चाहिए? positive तो अब हम इसका पार्ट नमबर जो है वो D करते हैं पार्ट नमबर क्या करते हैं? D A की value हमें given है माइनस 4 अंडर रो 2 और उसके बाद है B की value माइनस 4 और माइनस 3 तो इसमें भी नाम वही हम रख लेते हैं पहले वाले में order pair में नाम रखेंगे X1, Y1 पहले वाले में नाम क्या रख लेते हैं? पार्मॉले में value भी बूट करने हैं लेकर उससे पहले नाम रखना ज़रोजी है तो ये नाम हम रखते हैं X1, Y1 दूसरे वाले में नाम क्या रख दिया हमने X2, Y2 X2, Y2 अब फार्मॉले में लेपुट करते हैं माइनस 4, Y2 की value है X2 की value है और फिर माइनस 4, ये भी X1 की value है इसके बाद वड़ी bracket आए उसका whole square प्लस Y2 की value हमारे पास थी माइनस 3 क्या थी? माइनस 3 और Y2, 1 की value हमारे पास under 2 है और उसके बाहर क्या आगया? square अब इसको हम simplify कर लेते है तो ये minus 4 as it is आजएगा हमारे पास minus 4 आगया as it is तो minus 4, minus minus, plus 4 और उसका क्या आगया? whole square plus under root, minus 3, minus under root 2 और उसका whole square as it is रहने देते हैं भी तक तो पहले को solve कर लेते है तो अब minus 4, plus 4 क्या आजएगा? 0 तो 0 को square लेंगे तो answer क्या आजएगा? 0 अगले वाला फिर वे as it is आगया है तो अब add करेंगे तो कई लोग क्या करते हैं? बहुस्छली मलब कि ये under root 2 के साथ 2 को काट देते हैं 99% लोग ऐसे करते हैं लेकर आप लोगों एसा नहीं करना है क्योंकि answer negative आजएगा तो इसके लिए पहले हम add करते हैं 0 को तो ये हमारे पास क्या आजएगा? minus 3, minus 2 का whole square तो अब इसमें से minus हमने खतम करना है क्या खतम करना है? minus तो वो दोनों में से common ले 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 और उसका whole square तो अब ये square दोनों का आगा है minus 1 का भी और 3 plus under root 2 का भी तो minus 1 का square लाइदा कर दें और 3 plus under root 2 का whole square लाइदा कर दें तो अब minus 1 का square solve करेंगे तो वो हमारे पास क्या आजएगा? 1 वो हमारे पास क्या आजएगा? 1 अब आप देशकते हैं आंसर हमारे पास यह एजिट इस आ गया पोजिटिव आ गया अब इसको आप काट सकते हैं क्योंकि तो काट देंगे तो हमारे पास आंसर क्या आजेगा 3 प्लस अंडरो 2 क्योंकि उसको 1 से मुटिपले करेंगे कोई फरक नहीं पड़ेगा तो अब आप देशकते हैं कि आंसर पोजिटिव आ गया ठीक है तो अगर आप ऊपर काट देते तो आंसर नेगिटिव आना था ओप कि आप कोई तरीका समझ आ गया होगा थेंक यू एंड अला हाफीज